नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ वयस्क आबादी के सदस्यों को आज रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इसलिए कितने युवा युवती इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करना है, आपको भी लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में आपकी सबसे बड़ी समस्या है कि आपके फार्म पर मुर्गियों का अंडों का उत्पादन घट चुका है। किसी किसी के फार्म पर मुर्गियों का अंडों का उत्पादन घट चुका है तो किसी किसी के फार्म पर जो मुर्गियां है वह दो से लेकर तीन दिन के बाद अंडा दे रही है। ऐसी परिस्थितियों में यह समस्या क्यों उत्पन्न होती है और इसके लिए क्या देसी उपाय कुछ है दोस्तों? तो हाँ दोस्तों, इसके लिए एक सिंपल आसान तरीका बताऊंगा कि जिस माध्यम से आपका अंडों का प्रोडक्शन भी बढ़ेगा और साथ ही में आपका खर्चा भी नहीं बढ़ेगा। इसके लिए क्या करना है, कैसे करना है, समझ कर लेने के लिए यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यदि मानते होंगे तो सौ प्रतिशत दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय की सबसे बड़ी समस्या मुर्गियों का अंडों का प्रोडक्शन घटना। हाँ दोस्तों, ये समस्या आपके यहां पर होगी, लेकिन डरिए मत दोस्तों, ये समस्या बहुत बड़ी है लेकिन समस्या बहुत आसान भी है। इसलिए आपका यह भाई आपसे निवेदन करता है कि आप यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। सौ प्रतिशत आपके फार्म पर मुर्गियों का अंडों का उत्पादन बढ़ेगा और इसके लिए ज्यादा खर्चा करने की आवश्यकता भी नहीं होगी। तो चलो दोस्तों, देखते हैं किस तरह से देसी मुर्गियों का अंडों का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है।
फिलहाल देखिए दोस्तों, यहां पर सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कि मुर्गियों का अंडों का उत्पादन क्यों घटता है। एक तो मुर्गियां बीमार होने के स्थिति में अंडों का प्रोडक्शन घटता है, दूसरी परिस्थिति में हर पांच मुर्गी के पीछे एक मुर्गा ना हो तो अंडों का प्रोडक्शन घटता है। और ये सभी ठीक ठाक होने के बावजूद मुर्गियां बहुत अच्छा फीड खा रही है, तंदुरुस्त है, पांच के पीछे एक मुर्गा भी है और तो भी अंडों का प्रोडक्शन घट रहा है। इसका मतलब है दोस्तों कि सॉल्यूशन अलग तरीके से करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन किस तरह से करना पड़ेगा, तो यहां पर सौ प्रतिशत जो राय दे रहा हूं दोस्तों उसको विस्तार से सुन लीजिए। तो देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन की शुरुआत कहां से होती है दोस्तों? तो मुर्गियों का अंडा तैयार करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात होती है दोस्तों, मुर्गियों के शरीर में जो अंडा तैयार करने वाला है वह कच्चा माल चाहिए होता है दोस्तों। और ये कच्चा माल यानी कौन सा दोस्तों? तो उसमें विटामिन डी, कैल्शियम, फास्फोरस और लोहा। और साथ ही में दोस्तों, जब तक मुर्गी के साथ मुर्गा सही तरीके से क्रॉस नहीं होगा, यानी मुर्गियों के शरीर में सही तरीके से गर्मी नहीं होगी, तब तक दोस्तों मुर्गियां अंडा नहीं दे सकती है। और इसी वजह से आपके अंडों के प्रोडक्शन में आपको गिरावट दिखाई दे रही है। फिर क्या है दोस्तों इसका सॉल्यूशन, सौ प्रतिशत देख लीजिए। तो देखिए दोस्तों, सॉल्यूशन की बात करते हुए सबसे महत्वपूर्ण बात की मुर्गियों के शरीर में फिर विटामिन डी, कैल्शियम, फास्फोरस और लोहा किस तरह से बढ़ाया जाए, तो इसको बढ़ाने के लिए सबसे आसान तरीका है दोस्तों मछली वेस्टेज। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का, दुनिया के सबसे बेहतरीन ब्रीड है देसी मुर्गी। लेकिन देसी मुर्गी का अंडों का उत्पादन बढ़ाने का सबसे बेहतरीन तरीका है दोस्तों वेस्टेज मछली का इस्तेमाल। हाँ दोस्तों, आपको पता नहीं होगा कि दोस्तों मछलियों में एक ऐसे प्रकार की गर्मी होती है कि जिसकी वजह से अंडा उत्पादन बढ़ाने के लिए बहुत ही ज्यादा सपोर्ट होता है। और साथ ही में दोस्तों जो मछली का वेस्टेज होता है उसमें विटामिन डी से लेकर दोस्तों कैल्शियम, फास्फोरस और लोहा भर भर के होता है, जिसकी वजह से अंडों का उत्पादन तो बढ़ ही जाता है दोस्तों, और साथ ही में अंडों की साइज बढ़ने लगती है। और जो मुर्गी दो से लेकर तीन दिन के बाद अंडा देती है वह मुर्गी रेगुलर अंडा देने लगती है। और जो मुर्गी 10 से लेकर 15 दिनों तक खुड़क रहती है वह भी बहुत जल्दी अंडों पर आ जाती है। लेकिन दोस्तों ऐसी परिस्थितियों में फिर मछली वेस्टेज का इस्तेमाल कब, कैसे और कितना करे समझना जरूरी है।
दोस्तों एक बात की जानकारी रखिए कि बहुत ज्यादा इसमें हीट होती है। जब आपके यहां पर तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर हो तब मछली वेस्टेज का इस्तेमाल आपको 100% नहीं करना है। यानी कि दोस्तों जब तक बरसात सही मायने में शुरू नहीं होती है तब तक आपको मछली वेस्टेज का इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे ही बरसात शुरू हो जाएंगी दोस्तों और तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे आ जाएगा, वैसी परिस्थितियों में आप मछली वेस्टेज का इस्तेमाल अपने फार्म पर कर सकते हो। लेकिन कितना इस्तेमाल करना है समझ कर लीजिए। तो दोस्तों हर मुर्गी के लिए 25 से लेके 30 ग्राम तक आप मछली वेस्टेज का इस्तेमाल कर सकते हो। मछली वेस्टेज का इस्तेमाल करने के दो आसान तरीके हैं, जिनमें से पहला तरीका है कि आप मछली वेस्टेज को लाकर पानी में भिगोकर सुबह सुबह दे सकते हो, और दूसरा तरीका है दोस्तों कि आप उसको सुखाकर और उसको बारीक पीसकर अपना जो फीड होता है उसमें भी मिलाकर मुर्गियों को 100% दे सकते हो। लेकिन इतना देने के बाद क्या होगा, उनके शरीर में तो विटामिन डी बढ़ेगा, कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा बढ़ेगा, लेकिन मुर्गियों के शरीर में गर्मी बढ़ जाएगी और ऐसी परिस्थितियों में मुर्गियों को तकलीफ हो सकती है। इसलिए दोस्तों बरसात में, सर्दियों में 100% इसका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन गर्मियों के दिनों में जब तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर चला जाएगा, 100% वहां पर इसको माइनस कर दीजिए दोस्तों और ठंडा खिलाइए पिलाइए, अपने आप उत्पादन बढ़ जाएगा। ऐसा माना जाता है कि मछली वेस्टेज का इस्तेमाल करने से तो फार्म का खर्चा नहीं बढ़ता है, लेकिन अंडों के प्रोडक्शन में 25% की बढ़ोतरी होती है, जिसकी वजह से हमारे फार्म पर अंडों का उत्पादन कम होने के समस्या का सॉल्यूशन भी निकल जाता है और हर मुर्गी रेगुलर अंडे देने लगती है। हर मुर्गी के अंडे की साइज बड़ी होती है। और दोस्तों साथ ही में एक और बात, यहां पर मुर्गियों के अंडों में से चूजे निकालने का प्रतिशत बढ़ जाता है और निकलने वाला चूजा अंडा बड़ा होने के कारणवश मजबूत और सुरक्षित निकल जाता है। और साथ ही में दोस्तों यहां पर और एक बात की जानकारी रखनी होगी, अगर इसके साथ साथ आप लहसुन का इस्तेमाल करोगे तो लहसुन का इस्तेमाल करने से दोस्तों आपके मुर्गियों का वहां पर क्रॉसिंग होने का प्रतिशत बढ़ेगा। लहसुन एक ऐसा दोस्तों वहां पर पदार्थ है कि जिसका सेवन 10 ग्राम मुर्गी और मुर्गा यदि कर ले तो 100% अंडों के प्रोडक्शन में 15% का इजाफा होता है। यानी कि यहां से आगे जैसे ही बरसात शुरू हो जाएगी, तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे आ जाएगा, अपनी मुर्गियों को 25 से लेके 30 ग्राम तक मछली वेस्टेज भिगोकर और साथ ही में 10 ग्राम लहसुन खिला दीजिए दोस्तों, और अपने फार्म का अंडों का प्रोडक्शन बढ़ा दीजिए। बहुत आसान तरीका है दोस्तों, इसके लिए बहुत ज्यादा खर्चा करने की 100% आवश्यकता भी नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप सही तरीके से काम करोगे तो मुझे लगता है कि आप देसी मुर्गी पालन के फार्म से जो फिलहाल अंडों का उत्पादन पा रहे हो वहां पर आपका अंडों का प्रोडक्शन 25% बढ़ जाएगा। इस माध्यम से आपका मुनाफा वहां पर बढ़ेगा और आपका फार्म दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस करेगा। तो दोस्तों आज का यह उपाय आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। ऐसे ही आसान छोटे-छोटे उपाय मैं लाता रहूंगा, इसलिए देखते रहिए चहीता चैनल INDIAN मुर्गी पालन। और कुछ भाइयों को हर समस्या का सॉल्यूशन चाहिए, मेरे साथ काम करना है, तो दोस्तों आपके लिए मैं एक सलाह देता हूं, जिनको मेरे साथ जुड़ना है, काम करना है, लाखों का मुनाफा पाना है, बहुत आसान तरीका है दोस्तों। इसके लिए आप नंबर नोट कर लीजिए, 8421826262। इस नंबर को मिला दीजिए दोस्तों, उसके साथ आपकी बातचीत मुझसे हो जाएंगी। उसके बाद मैं विस्तार से बताऊंगा कि आप मेरे साथ किस तरह से जुड़ सकते हो और हम किस तरह से आगे चल के लाखों का मुनाफा यहां पर प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए 8421826262 पर कॉल कर दीजिए। तो दोस्तों आज का यह वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर एक लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यदि मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड पे आ जाइए, वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल INDIAN मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।